आज प्यारे बाप दादा के साकार इश्वरिय मधुर महवाक्य हैं, 17 जुलाई 2013 आज की मुरली के सार में बाबा ने बहुत उचा नशा और स्मर्ति दिलाते हुए कहा कि तुम लखे स्टार्स हो, पवित्रता की बलीहारी के कारण, तुम्हारा यह संगम का जन्म हीरे जैसा जन्म है फिर कहा तुम्हारे उपर बहुत बड़ी responsibility है, तुम्हें पतीतों को पावन बनाकर भारत को स्वर्ग बनाई, फिर उस पर राज्य करना है इसलिए बहुत खबरदारी से चलना है, कदम कदम श्रिमत पर चलना है फिर कहा बाबा कहते हैं, मूल बात है निश्चय बुद्धी बनो, तुमने विचित्र निराकार बाप का हाथ पकड़ा है इस ब्रम्हा बाबा के चित्र शरिर द्वारा कहते हैं, मुझ बाप को याद करो, तुम्हारी जिन्न जैसी बुद्धी होनी चाहिए फिर बोहत ही गुहिय सुक्ष्म बात समझाते हुए कहा, कि अब तुमने यह समझा हैं, प्रजापिता ब्रम्हा को व्यक्त ब्रम्हा कहा जाता है, अब तुम व्यक्त ब्रम्हन हो, फिर अव्यक्त संपूर्ण ब्रम्हन बनते हो, जब संपूर्ण ब्रम्हन बनते हैं, तो सुक्ष्मवतन वासी ब्रह्मण बन जाएंगे, संपूर्ण ब्रह्म्हा, संपूर्ण स्रस्वती, दोनों वहां सुक्ष्मवतन में रहते हैं, फिर विशेश समर्ती दिलाते हुए रूह रिहान सुनाई, कि बाबा घड़ी-घड़ी कहते हैं, किसके साथ चल रहे हो, तुम कह केंगे शिव बाबा के साथ चल रहे हैं, फिर बाबा कहे शिव बाबा के साथ कैसे चल रहे हो, शिव बाबा तो विचित्र निराकार है, बाबा कहे तुमने अभी विचित्र निराकार बाब का हाथ पकड़ा है, तो निश्चय बुद्धी हो रहना है, सुनते हैं बाबा के अनमोल महावाक्य विस्तार से आज बाबा कहे मीठे बच्चे अभी तुम बाप, टीचर, सत गुरू तीनों के सन्मुक बैठे हो बाप की यही कृपा है जो टीचर बन तुम्हें पढ़ा रहे है सत गुरू बन साथ ले जाएंगे आज मुरली से प्रश्न है बच्चों का बाप से कौन सा वाइदा है तुम्हारा कर्तव यह क्या है उत्तर में बाबा ने कहा बाप से वाइदा है बाबा, हम आप से जो कुछ सुनते हैं वह दुसरों को भी अवश्य सुनाएंगे आप समान बनाएंगे हमारा कर्तव यह है बाप समान सब को पढ़ाना क्योंकि अभी बुद्धी का ताला खुला है जैसे हम वर्सा ले रहे हैं ऐसे रहिम दिल बन दुसरों को भी वर्सा दिलाना है आज मुरली में गीत बजा लेलो लेलो दुआए माबाप की सिर से उत्रेगी पाप की गठरी सारी मुरली से धारना के लिए सार है पहला पढ़ाई में मात पिता को फॉलो करना है खुशी में रहना है कि उचे ते उचे धाम से भगवान हमें पढ़ाने आते है दुसरा अब हमें वापस स्वीट होम में जाना है इसलिए अशरीरी बनने का अभ्यास करना है देह सहित सब कुछ भूल जाना है आज बाबा ने वर्दान दिया आवाज से परे स्रेश्ट स्थिती में स्थित रहे शान्ती की शक्ती का अनुभव करने वाले मास्टर बीजरूप भव आवाज से परे स्रेश्ट स्थिती में स्थित रहे शान्ती की शक्ती का अनुभव करने वाले मास्टर बीजरूप भव स्पश्टिकरण है आवाज से परे रहने की स्रेश्ट स्थिती सर्व व्यक्त अकर्शनों से परे न्यारी और प्यारी शक्तिशाली स्थिती है, एक सिकेंड भी इस स्रेश्ट स्थिती में स्थित हो जाओ, तो उसका प्रभाव सारे दिन करम करते हुए भी स्वयम में विशेश शान्ती की शक्ति का अनुभव करेंगे, इसी स्थिती को करमातित स्थिती, बापसमान संपूर् यही मास्टर बीजरूप, मास्टर सर्वशक्तिवान की स्थिती है। इसी स्थिती द्वारा हर कार्य में सफलता का अनुभव होता है। बाबा ने जो हाइस्ट स्थिती है सर्वोच फाइनल स्टेज हैं उसका वरणन किया कि सारे दिन में अगर एक सेकेंड भी ऐसी स्थिती बन जाती हैं तो वो स्थिती सारे दिन में कार्य करते हुए भी ऐसी अनुभूती होंगी कि जैसे कार्य करते हुए भी न्यारे हैं। मास्टर सर्वशक्ति मान सिती का अनुभव होगा, जिससे हर कार्य में सफलता का अनुभव करेंगे। अज का स्लोगन है, महन आत्मा वह हैं, जिसका हर बोल महावाक्य हैं। अच्छा, मिठे मिठे सिकिल थे, बच्चो प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड़ मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते, हम रुहानी बच्चो की रुहानी मात पिता, बाप दादा को भी, याद प्यार, गुड़ मॉर्निंग और नमस्ते, नमस्ते अच्छा, उम शंती, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया